प्रियजनों, आज सुबह मैं बहुत आशीषित हो गया हूँ। मेरी नज़रें आपकी ओर हैं और आप मुझे आप मुझे संतों के समान नज़र आ रहे हैं जिन्हें परमेश्वर प्रेम करता है। अपने बगल में बैठे हुए व्यक्ति को देखें, ध्यान से देखें। अगर आप टीवी में देख रहे हैं तो आप उस व्यक्ति को देखें जो आपके कमरे में है, जो यीशु मसीह को जानते हैं, और आप ही हैं वो व्यक्ति जिसके लिए उसने अपने प्राण दिए। वो आप हैं, वो आप हैं। आप वो व्यक्ति हैं जिसे वो प्यार करता है। आप ही वो व्यक्ति है जिसको वो अभी प्यार करता है। आप ही के लिए वो अपने आप को दे देता है। आज सुबह मैं पवित्र आत्मा की उपस्थिति, उसकी आग और सामर्थ को महसूस कर रहा हूँ। मैं बहुत ही उत्साहित हूँ आज। मैं सोचता हूँ आज आपकी पीढ़ी के विषय में मैं आपके खंडित जीवन के बारे में बात नहीं करूँगा, बिल्कुल नहीं। क्या आप जानना चाहेंगे कि आज मैं किस विषय में बातचीत करूँगा? मैं आपको परमेश्वर के विषय में बताऊँगा जिसने आपको अपनी छवि में बनाया, जिसने आपको अपने स्वरूप में रचा केवल एक उद्देश्य के लिए, ताकि आप उसमें हमेशा के लिए मिल जाएं। आपके पास परमेश्वर पिता है जिसने आपके ख्वाब को अपने हृदय से देखा। आपके पास है परमेश्वर का पुत्र जो आपसे मिला और आपके ढांचे को तैयार किया और मनुष्य का रूप धारण किया। अभी इसके बारे में सोचें कि परमेश्वर के दाहिने ओर एक व्यक्ति बैठा है, एक व्यक्ति, त्रिएक परमेश्वर में से दूसरा व्यक्ति जिसने आपका रूप लिया हमेशा के लिए। वो उस रूप को कभी भी नहीं त्यागेगा। मुर्दों में से जी उठने के बाद उसने क्या कहा? उसने कहा, मैं प्रेत नहीं, मुझे छू कर देखो, अपने हाथ यहाँ डालो, अपनी उंगली यहाँ डाल कर देखो, मुझे कुछ मछली खाने को दो, मुझे कुछ शहद दो। उसने उस मछली और शहद को खाया और गायब हो गया उस दीवार में से गुजरते हुए, और वो मछली और शहद नीचे नहीं गिरा। एक महिमा में पुनरुत्थित मानव शरीर। प्रियो, आप कुछ सालों में एक अच्छे स्तर पर आ जाएंगे और वो शरीर ऐसे चमत्कार कर सकता है जिनके बारे में आपने ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा। ओ मेरे प्रिय भाई, उस पूर्ण जीवित शरीर के बाद आप पहले जैसे नहीं रहोगे, क्योंकि पूर्ण जीवित शरीर सीधा हवा में होते हुए स्वर्ग की ओर जाता है बिना किसी स्वर्गदूतों की सहायता के। प्रिय जनों, हम चर्च में इतना अधिक विश्वास करने लगे कि सुसमाचार को पढ़ना भूल गए। हम उस कहानी की महानता को नहीं जानते, लेकिन वो दूसरा व्यक्ति हमारे साथ जुड़ गया है हमेशा के लिए, और पवित्र आत्मा अब हमारे बीच में वास करता है, और स्वर्गदूतों को अधिकार दिया गया है कि वो आपकी सहायता करे, सेवा करे और आपको समर्थ बनाए। और आपके पास हैं संतों की 6000 साल की प्रार्थनाएं। ओ, मुझे ना बताएं आप कितने टूटे हुए हैं आज।
मनुष्य के गिरने के बाद हर एक व्यक्ति टूटा हुआ है। आपके लिए जानना जरूरी है कि 6000 परमेश्वर के लोग आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं। एक पिता जिसने आपको अपने स्वरूप में बनाया और पवित्र आत्मा दिया आप में वास करने के लिए, और वो परमेश्वर आपको चारों ओर घेरे रहता है और एक भाई के समान आपके साथ रहता है, और एक परमेश्वर जो आपके अंदर वास करता है। और आप सोचते हैं आपकी छोटी सी कमजोरी उस पूरी प्रक्रिया को रोक देगी। आप दरअसल सोचते हैं कि आपके मौजूदा संघर्ष परमेश्वर को जो स्वर्ग से ऊपर है रोक सकते हैं। लिखा है कि उसे पाप का उचित दंड मिला और उसे अपने आप को नम्र करना पड़ा कि स्वर्ग की ओर ताक सके। प्रियो, आप जानते हो कि करोड़ों करोड़ आकाश गंगाएं हैं आसमान में और परमेश्वर को नीचे झुकना पड़ा। वो स्वर्ग से आसमानों को देखता है, फिर नीचे झुककर आकाश गंगाओं को देखता है और फिर ये छोटे से ग्रह पृथ्वी की ओर नजर डालता है, फिर और नीचे झुककर उत्तरी अमेरिका को देखता है, कनाडा पे, फिर अल्बर्टा पे और आखिर में मेडिसिन हैट पर। वो पराक्रमी परमेश्वर है। और आप सोचते हैं कि आप उस परमेश्वर को जो इतना नीचे तक झुक सकता है अपनी मामूली सी कमजोरी से उसे दबा सकते हैं। हे प्रभु, इस छोटी सी चींटी के समान सिर्फ मेरी ही दशा ऐसी है। प्रभु, मैं वो छोटा बादाम हूं जिसे आप तोड़ नहीं सकते। और वो स्वर्ग में बैठता है और हंसता है, जैसे आपने कार्टून में एक चींटी को देखा है। और परमेश्वर फिर आपको ऐसे देखता है, तू तो केवल एक चींटी है, तू मुझे नहीं रोक सकती। परमेश्वर स्वर्ग पे बैठा है और वो हंसता है। वो आपके चारों ओर है। वो सनातन और अनंत का परमेश्वर है। क्या आप जानते हैं कि आप परमेश्वर में कहीं भी कोई स्थान चुन ले, क्योंकि वह सनातन का परमेश्वर है और स्वर्ग में भी नहीं समा सकता, उसमें कोई भी जगह चुन ले और फिर करोड़ों साल तक भागते रहें, फिर भी आप उसके केंद्र तक नहीं पहुंच पाएंगे। वो आपको चारों ओर से घेरे हुए है और फिर वो आपके साथ है एक भाई के समान। उसने आपके ढांचे को धारण किया है, आपकी कमजोरियों को जानता है, वो आपकी परीक्षाओं को समझता है। उसने मौत को चखा आपके लिए और मुर्दों में से जी उठा और मृत्यु के शिकंजे को तोड़ दिया आपके लिए। वो आपके हित में मरा और आपके लिए मृत्यु की शक्तियों को हरा दिया और अब सर्व सामर्थी परमेश्वर पिता के दाहिने हाथ में बैठा है। क्या आप जानते हैं, क्योंकि यीशु मसीह स्वर्ग में है, मानव जाति कामयाब हो गई। नए यरूशलेम में लिखा है, कोई भी अपवित्र वस्तु उस पवित्र शहर में प्रवेश नहीं कर सकती। फिर भी एक व्यक्ति तमाम आसमानों में से सारे सिद्धांतों को और सामर्थ्यों को तोड़ते हुए और शैतान को हराते हुए ठीक नए यरूशलेम में चढ़ गया और सीधा परमेश्वर के सिंहासन की ओर बढ़कर विराजमान हो गया, एक आम आदमी की तरह। क्या आप इसके मायने समझते हैं? आप सफल हो गए। स्वर्ग में एक मनुष्य है, जिसका अर्थ है मानव जाति अब बच गई। मृत्यु तेरा डंक कहाँ रहा? उनके लिए जो उस पर विश्वास करते हैं और उसके साथ सिंहासन पर विराजमान है। और ना केवल ये, वो परमेश्वर के दाहिने हाथ बैठकर उन सबको जो उसके नाम पर विश्वास करते हैं पवित्र आत्मा और सामर्थ से बपतिस्मा देता है। और आप सोचते हैं कि आपकी महज छोटी सी कमजोरी परमेश्वर की ईश्वरीय सामर्थ को जो आपके चारों ओर है पराजित कर सकती है। परमेश्वर आपके साथ है, आपके भाई के समान, एक राजा के समान, आपके दूल्हे के समान और स्वयं आपके अंदर। तो क्या आप सोचते हो आप उसे रोक लोगे? ओह, हम कितना घमंड करते हैं। हम सोचते हैं कि हम उस सामर्थी परमेश्वर का सामना कर सकते हैं जो हमें खूबसूरत बनाएगा, पवित्र बनाएगा और धर्मी बनाएगा और खुश बनाएगा और शुद्ध करेगा और हमें इतने आनंद से भर देगा। क्या आप जानते हैं केवल परमेश्वर आपको पवित्र नहीं बनाना चाहता ताकि आप सीमित रह के दुनिया का इनकार करते रहें? क्या आप जानते हैं परमेश्वर आपको क्यों पवित्र करना चाहता है? ताकि आपको उस आनंदमय, सुखदाई, संतोषजनक और मनोहर परमेश्वर से भेंट करने के लिए तैयार कर सके। वो चाहता है कि आप उसके साथ सहमत हों कि आप उसका स्वाद ले सकें। वो आपको इसलिए शुद्ध रहने के लिए नहीं कहता ताकि आपके पास एक उबाऊ जीवन हो और जिंदगी की अच्छी चीज़ों का इनकार करते रहें। वो आपको इसलिए पवित्र रहने को कहता है क्योंकि वो स्वयं पवित्र है और वो सबसे अधिक महिमामय व्यक्ति है पूरे ब्रह्मांड में। वो कहता है कि तुम इसलिए पवित्र बनो कि मुझ तक पहुंच सको। मैं वास्तव में चाहता हूं कि तुम मुझे चख कर देखो। असल में परमेश्वर इतना महान है कि पूरी सृष्टि में केवल वो ही व्यापक गुणी है। वो स्वयं से प्रेम करता है और वो अपने सिंहासन से विभूषित है। क्यों? क्योंकि वो खूबसूरती और सामर्थ और नम्रता और दीनता की चरम सीमा पर है और उसकी उपस्थिति में आनंद की भरपूरी है। और वो जैसा है उससे कम पर कुछ भी समझौता नहीं करने वाला, क्योंकि वो ऐसा सोचता है कि शांति और आराम और आनंद ही उसका विकल्प है और वो खुद को कभी भी कुरूप या भ्रष्ट या उससे कम नहीं करेगा किसी के लिए भी। और क्योंकि आप ही वो इकलौते जीव हो जिसको उसने अपने स्वरूप में बनाया, वो आपको निमंत्रण देता है अपनी स्वयं की सुरक्षा के लिए। आप ही वो प्राणी हो। आप अपने आप को बहुत छोटा समझ सकते हो, चाहे आप मेडिसिन हट या कनाडा या पृथ्वी के किसी भी छोर पर आज देख रहे हो, आप अपने आप को कितना छोटा क्यों ना समझते हो। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज इस युग का सबसे बड़ा आमंत्रण आपको दिया जाता है। आप उसके स्वरूप में बनाए गए हो और आप उसकी हिस्सेदारी ले सकते हो हमेशा के लिए। क्या होता अगर आप उसकी सेवा के लिए ही बनाए गए होते? वो आपको जैसा चाहता वैसा बना सकता था। अगर वो चाहता तो वो कह सकता था कि मुझे कुछ प्राणी चाहिए जो इस खाली स्थान में रहकर केवल सेवा करते रहें, बस काम करते रहें। मैं चाहता हूँ मेरे राज्य में सब कुछ ठीक ठाक हो, बस मुझे कुछ लोग चाहिए जो कुछ ना कुछ करते रहें। मैं उन्हें एक सूची दूँगा और उसके अनुसार वो करते रहें, परंतु अगर वो शुद्ध रहें तभी बचे रहेंगे। इसलिए बेहतर होगा कि वो कोई गड़बड़ी ना करे, वरना मेरे राज्य में प्रवेश करके वो कार्य नहीं कर पाएँगे। इसलिए हम परमेश्वर के लिए गलत तस्वीर को लेकर जीते हैं कि परमेश्वर हमारे जीवन से हमेशा क्रोधित रहता है, उदास रहता है, क्योंकि उसने केवल हमें काम करने के लिए बनाया है। और पवित्र रहना जरूरी होगा उसके राज्य में जाने के लिए और हमेशा काम करने के लिए। और फिर आप अपनी निजी प्रार्थनाओं में कहते रहते हैं, हे परमेश्वर मुझे माफ़ कर, और उम्मीद करते रहते हैं कि जिस दिन मैं मरूं किसी तरीके से परमेश्वर अच्छे मूड में हो और मैं आसानी से अंदर खिसक जाऊं। ओह परमेश्वर, मैं आज बच गया, उसका ध्यान तो कहीं और था, और अगर वो सच में जान जाता तो क्या होता? कोई उसे नहीं बताएगा। आमीन, ठीक है, क्योंकि एक बार आप अंदर चले गए तो आप बच गए। ओह, बाल बाल बचा। मैं अपने बाकी दोस्तों के लिए भी प्रार्थना करूंगा क्योंकि वो खास दिन उसका ध्यान कहीं और होता है। ऐसा नहीं है, आपने उसे समझा नहीं, मैंने उसे समझा नहीं। उसने हमें इसलिए बनाया कि हम उसकी आनंद की नदी में से पी सकें। आप एकलौते प्राणी हो जो परमेश्वर के लिए बनाए गए हो।
आप एकलौते जीव हो जो परमेश्वर द्वारा बनाए गए हो, परमेश्वर के लिए, ताकि परमेश्वर के साथ हमेशा के लिए वास कर सको। काम करना, आप केवल परमेश्वर के लिए काम नहीं करते, आप उसके साथ भागीदारी करते हैं। वो आपको अपना शानदार हृदय दिखाता है और अपनी सुंदरता से आपको मुग्ध कर देता है और फिर कहता है, इसी तरह तुम्हें भी आगे आने की ज़रूरत है, तुम्हें भी खोए हुए को ढूँढने की ज़रूरत है, तुम्हें भी कमज़ोर को ऊँचा उठाने की ज़रूरत है और मैं तुम्हें अपने आनंद से भरता रहूँगा। तुम ईश्वरीय कार्यों में भागीदार बनो। मैं तुम में वास करूँगा और तुम मुझमें वास करोगे। और इस संबंध का सबसे बड़ा सम्मान ये होगा कि यह प्रस्ताव मेरे विषय से केंद्रित रहेगा। क्यों? क्योंकि मैं ही सबसे अधिक महिमामय हूँ, मैं परमेश्वर हूँ। मैं अपने से अधिक तुम्हें और क्या दे सकता हूँ? ओ प्रियो, अगर हम ये जान जाएँ कि परमेश्वर नहीं चाहता कि हम पवित्र हों, तो हम आसानी से बच जाएँगे और हमें उसके बदले में एक उबाऊ, उदास, रूखा और नीरस परमेश्वर मिलेगा हमेशा के लिए। वो पवित्र है। और फिर ना गिरने वाले प्राणी जो कभी पाप नहीं करते, परमेश्वर की ओर नजर डालते हैं, फिर वो वहीं थम जाते हैं। उनके हाव भाव से यही प्रकट होता है, ओ वो कितना खूबसूरत है। और पहला पतरस एक बारह में ऐसा लिखा है कि वो ध्यान से देखने की लालसा रखते हैं और चकित होते हैं कि क्यों उसने हम जैसे छोटे जीवों को चुना और वो जो बेशकीमती था उसे हमारे लिए दे दिया हमेशा हमेशा के लिए। लिखा है, स्वर्गदूत ध्यान से देखने की लालसा रखते हैं। वो इस एक जीव को देखने के लिए तरसते हैं जो परमेश्वर के लिए सारे कर्ज को जांचने के लिए बना और भागीदार हुआ कि उसके साथ प्रेम और आनंद से रह सके हमेशा हमेशा के लिए। स्वर्गदूत ऐसी लालसा रखते हैं। पर आप जानते हैं कि आप और मैं इतने अस्थिर हैं। एक दिन हम लालसा रखते हैं कि हमें परमेश्वर की झलक मिलेगी। ओ, तू सबसे उत्तम है। और हम कहते हैं, ओ परमेश्वर, मैं तुझसे प्रेम करता हूँ। और हम आराधना करने लगते हैं, ओ परमेश्वर, हम तुझसे प्रेम करते हैं, प्रेम करते हैं। और फिर अगले दिन हम फिर इतने अस्थिर हो जाते हैं।
और हम कहते हैं, मुझे विश्वास नहीं, परमेश्वर ने ऐसा कर दिया। मेरे पुरुष मित्र के लिए तूने क्या कह दिया परमेश्वर? तू हमारे साथ ऐसी बातें क्यों करता है? हम कितने अस्थिर हैं। एक दिन हम परमेश्वर को प्रेम करते हैं, अगले दिन हमें मालूम नहीं, और उसके बाद हम गिरे हुए अस्थिर मनुष्य जाति हैं। परंतु जब स्वर्गदूत परमेश्वर को देखते हैं, ना गिरने वाले जीव, वो उनके लिए पर्याप्त से भी बढ़कर होता है। मैं कभी भी नहीं भूल पाता जब मैं प्रकाशित वाक्य उसके चार और पाँच को पढ़ता हूँ, जहाँ वो चार प्राणियों का वर्णन है, और वो केवल परमेश्वर को निहारते रहते हैं और कहते रहते हैं, पवित्र पवित्र पवित्र, और, और दिन और रात वो बारंबार बार बार यही कहते रहते हैं। आप में से कितनों ने उसको पढ़ा है? वो कभी नहीं रुकते और उनके पास कहने के लिए क्या और कुछ नहीं? उनकी सोच समझ को क्या हो गया? क्या उन्हें कोई समय की ज़रूरत नहीं ताकि वो रचनात्मक तरीके से कोई लेख लिख सके? अरे ये तो बहुत उबाऊ है कि पहले तीन बार तो ठीक है, चलो कोई बात नहीं, परंतु उसका क्या जब करोड़ों बार एक ही बात को बार बार कहा जाए। और मैं ये कभी नहीं भूलूंगा जब परमेश्वर ने मुझे कहा, एलन, उन्हें कोई भी वहां खड़ा होने के लिए नहीं कहता। ये मेरे लिए बिल्कुल नया सिद्धांत था। इसका मतलब परमेश्वर तू कभी भी उनको धमकाता नहीं, डराता नहीं कि मैं तू उनको आग में डाल देगा? क्या तू ऐसा नहीं कहता? जीवित प्राणियों, तुम कम से कम एक आंख से तो वहां देखो, अपनी हजार आंखों के बावजूद एक आंख से दूसरी तरफ देखो और मैं तुम्हें आग में डाल दूंगा। वो बिल्कुल जड़वत होकर बैठे रहते हैं, अपनी आंख अपनी आंख परमेश्वर की ओर लगाए हुए, अपनी आंखों को बिना इधर उधर हिलाए हुए। हमें यहाँ हमेशा खड़े होकर पवित्र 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 कहना है। वो आग की झील तो इससे बहुत बुरी है। कोई उन्हें वहां खड़े रहने को नहीं कहता। आप जानते हैं क्यों? क्योंकि उसकी उपस्थिति में ध्वनियां हैं, खुशबुएं हैं, आनंद है, और उसकी चाल में जीवन है और प्रभावकारी गहरा प्रेम है, महिमा और वैभव। और उन प्राणियों को आप उस सिंहासन के कमरे से बाहर नहीं खींच सकते, चाहे आप ले आए एक सात सौ सैंतालीस बोइंग और एक जंजीर से उनके एड़ियों को बांधकर खींचें, और वो जीवित प्राणी उस जंजीर को पकड़कर आपको अपने पास खींच लेंगे और कहेंगे, मुझे आदत है इस आनंद की।
काश मेरे पास एक और आँख होती, दस हजार और आँखें, और परमेश्वर को देखता रहता। आप जानते हैं क्यों? क्योंकि आप उसे खोज सकते हैं। वो उसके चारों ओर खड़े रहते हैं और उसे खोजते रहते हैं, परंतु उसके अंत को नहीं पा पाते। और जब उनकी हार्ड ड्राइव पूरी भर जाती है तो वो क्रैश होने लग जाती है और वो चिल्लाने लग जाते हैं, पवित्र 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 प्रभु परमेश्वर सर्वशक्तिमान, जो था और जो है और जो आने वाला है। और वो चौबीसों प्राचीन सिंहासन पर गिर पड़ते हैं और अपने मुकुट सिंहासन के सामने डाल देते हैं। आनंद से भरकर उनकी आँखें रोशनी और महिमा से तृप्त हो चुकी हैं। हार्ड ड्राइव क्रैश हो गई, उन्होंने अपने मुकुट गिरा दिए। और फिर यीशु मसीह आता है, उनके मुकुट को उठाता है और प्राचीनों के सिर के ऊपर रखता है और कहता है, फिर से करो, मुझे फिर से निहारो, फिर से ताको। क्यों? क्योंकि मैं फिर से तृप्त करूँगा। प्रियो, हम परमेश्वर के लिए बनाए गए। हम जो इकलौते प्राणी हैं, इसलिए बनाए गए कि परमेश्वर के साथ रह सकें उसकी रोशनी और प्रेम में हमेशा हमेशा के लिए। और अगर हम अपने हृदय में उसके स्वभाव, तरीकों और उसने हमें क्यों बुलाया है, इन बातों के लिए खुद पर दोष लगाने से बाज आएँ और उन पर जीत हासिल करें, तो हम उसको बेहतर तरीके से समझ पाएँगे और हम अपने आप को बदल पाएँगे। क्या आप जानते हैं क्यों उसने पूरे संसार में प्रार्थना के आंदोलन को शुरू किया? ताकि लोग मसीहत की अच्छी बातों को जान सकें, और वो है परमेश्वर। अगर परमेश्वर स्वर्ग में नहीं होता तो आपको वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं। वो जहाँ कहीं भी है आप वहीं जाना चाहते हो। वो हमारी मसीहत का सबसे बड़ा रहस्य है, वही है। और अब परमेश्वर पूरे संसार में प्रार्थनाओं और आराधनाओं की जगह को खड़ा कर रहा है। वो पर्दों को हटा रहा है ताकि जो कुछ उसके विषय में स्वर्ग में जाना जाता था अब वो पृथ्वी पर भी जाना जाए। और प्रियो, अगर मैं इसे कैसे बताऊँ, अगर स्वर्गदूत परमेश्वर की आराधना कर सकते हैं पूरा दिन और प्रतिदिन बेरोक आराधना, और यीशु मसीह इसलिए नहीं आया कि स्वर्गदूतों के लिए अपने प्राण दे।
इस पे गौर करें, जब एक तिहाई स्वर्गदूतों ने विद्रोह किया, तब त्रिएक परमेश्वर के दूसरे व्यक्ति ने स्वर्गदूतों का रूप धारण नहीं किया और उनके लिए प्रायश्चित नहीं किया। उसने कुछ भी नहीं किया। और इधर मानव जाति का सौ प्रतिशत उसे कहता है, धन्यवाद, हमारे लिए भला यह है कि हम अपनी आज़ादी में रहें, अपने विचारों में, अपने उलझनों में, अपने नियंत्रण में। हमारे लिए भला है कि हम तुझसे दूर रहें। धन्यवाद धन्यवाद कि तूने हमें बनाया, पर इसके लिए कोई धन्यवाद नहीं कि हम तेरे से संबंधित हैं। हम अपने लिए खुद ही करेंगे। और परमेश्वर चला जाता है। ऐसा नहीं, मैं ऐसा नहीं सोचता। मैंने तुम्हें अपने लिए बनाया है। और ठीक अब से छुटकारे की योजना शुरू होती है। मैं तुम्हें नहीं जाने दूँगा, और जब समय पूरा हो जाएगा मैं तुम्हारा रूप धारण करूँगा और मैं तुम्हें बताऊँगा कि मैं कैसा दिखता हूँ, और मरते दम तक तुम्हारे लिए लड़ता रहूँगा, और मैं तुम्हारी मौत को अपने ऊपर ले लूँगा। क्यों? क्योंकि मेरा तुमसे प्रेम संबंध है। मैंने तुम्हें अपने लिए बनाया है। मौत की सामर्थ को मैं तोड़ दूँगा और उस दिन मैं तुम्हें मौत से पूर्ण जीवित कर दूँगा। तुम मेरे हो। प्रियो, अगर परमेश्वर हमसे मिलना चाहता है, जैसे वो यीशु मसीह में होकर मिला और वो स्वर्गदूतों के लिए नहीं आया जब वो गिर गए, तो प्रिय जनों, हमें उन जीवित प्राणियों से जो उसके सिंहासन के चारों ओर हैं, उससे भी बढ़कर कितनी अधिक उसकी आराधना करनी चाहिए। जब पास्टर ने मुझसे पूछा कि हमें क्यों इस नए नियम की ज़रूरत है, हम इसके लिए नहीं बुलाए गए हैं कि 24 घंटे सातों दिन ये करें, और हमें क्यों ज़रूरत है कि हम बिना रुके हुए प्रार्थना करें और आराधना करें। क्या आप मुझसे मजाक कर रहे हैं? क्या आपने कभी परमेश्वर को देखा है? क्योंकि अगर आप उन प्राणियों से और फरिश्तों से ठीक यही प्रश्न पूछेंगे आ, कि माफ़ कीजिए कि आप सोचते हैं कि आपकी स्वर्गीय राज्य व्यवस्था में या स्वर्गीय धर्मशास्त्रों के अनुसार क्या ये सचमुच अनिवार्य है, तो वो स्वर्गीय जीव आपको बड़े ध्यान से देखेंगे और कहेंगे, आप मात्र इससे अनिवार्य का दर्जा देते हैं? आपने कभी भी परमेश्वर को नहीं देखा, क्योंकि अगर आप उसे देख लेते तो आप कभी इस तरह का प्रश्न नहीं पूछते।
क्योंकि अगर आप उसे देख लेते या आप उसे छू लेते या अगर आपका उससे सामना होता तो आपको मालूम होता कि आपके तमाम स्नेह और आपकी तमाम आराधना के वो योग्य है और इसीलिए ही आप बनाए गए हो।